Bulguksa मंदिर उर्फ Bulguksa मंदिर या बुद्ध भूमि का मंदिर आठवीं शताब्दी ईस्वी में माउंट तोहमसन की जंगली ढलानों पर प्राचीन Silla राजधानी ग्योंगसेओंग, आधुनिक ग्योंगजू, दक्षिण korea में बनाया गया था। विनाशकारी आग से पीड़ित बौद्ध मंदिर अब जीर्णोद्धार किया गया है, लेकिन यह अपने मूल आकार का केवल एक अंश है। मंदिर और पास के सोकगुरम ग्रोटो अपनी विशाल बैठी बुद्ध प्रतिमा के साथ यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता प्राप्त है। मंदिर का निर्माण पहले की नींव पर किया गया था, जब इस क्षेत्र को बैकजे पेकजे साम्राज्य 18 ईसा पूर्व 660 सी द्वारा नियंत्रित किया गया था। Bulguksa के मुख्य वास्तुकार को पारंपरिक रूप से Kim Daeseong 700 से 774 सी के रूप में श्रेय दिया जाता है, जो एकीकृत Silla साम्राज्य के मुख्यमंत्री या चुंगसी थे, जिन्होंने 668 से 935 सी तक korea पर शासन किया था। इस अवधि में korea भर में बौद्ध वास्तुकला का एक बड़ा सौदा देखा गया, लेकिन Bulguksa को व्यापक रूप से korea के आधिकारिक राज्य धर्म को समर्पित बेहतरीन परिसरों में से एक माना जाता है। बुद्ध की भूमि परिसर, जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, बुद्ध की भूमि का प्रतिनिधित्व करने के लिए डिजाइन किया गया था, जो कि स्वर्ग है। इस कारण से तीन प्रमुख क्षेत्र हैं: Birojeon, Vairocana Buddha hall, Deungjeon, hall of great enlightenment और मुख्य मंदिर, और Geungeukjeon, hall of supreme bliss. Tile वाली छतों के साथ लकड़ी और पत्थर में निर्मित हॉल प्रत्येक एक उठाए गए पत्थर की छत पर बनाए गए हैं। Daeungjeon hall, Bulguksa. आरेलंक्स सीसी बायसे। स्वर्ग का यह वास्तुशिल्प प्रतिनिधित्व, जो कमल की झील से सममित रूप से उगता है, प्रतीकात्मक रूप से दो पत्थर के पुलों और एक बड़ी सीढ़ी के माध्यम से प्रवेश किया जाता है, जो आगंतुक को याद दिलाता है कि वे अपने पीछे सांसारिक क्षेत्र छोड़ रहे हैं और बुद्ध के पवित्र क्षेत्र में कदम रख रहे हैं। प्रवेश द्वार, जिसे मोवे मिस्ट गेट चाहामुन के रूप में जाना जाता है, क्लाउड ब्रिज सीढ़ी द्वारा संपर्क किया जाता है। आगंतुक को ब्रिज ऑफ व्हाइट क्लाउड्स पेकुनग्यो के रूप में जानी जाने वाली सीढ़ियों की निचली उड़ान पर चढ़ना चाहिए और फिर bridge of azure clouds Cheongnagyo नाम से एक ऊपरी उड़ान भरनी चाहिए। तीन बड़े हॉल के अलावा परिसर में भिक्षुओं के लिए तैरते मंडप और रहने वाले क्वार्टर शामिल थे, क्योंकि यह एक मठ के रूप में भी कार्य करता था। इन सभी संरचनाओं के संयुक्त फर्श स्थान को 2000 कान एक कान चार स्तंभों के भीतर की जगह को कवर करने के लिए कहा गया था। मंदिर परिसर इतना बड़ा था और इस तरह के सटीक गणितीय और ज्यामितीय विचारों के साथ बनाया गया था कि इसे पूरा करने में लगभग 40 साल लग गए, जो 751 सी की पारंपरिक शुरुआत की तारीख से शुरू हुआ और 790 सी में समाप्त हुआ। डैबोटैप और सेओकताप पगोडास। यद्यपि Bulguksa की मूल लकड़ी की इमारतें लंबे समय से गायब हो गई हैं, मंदिर में दो जीवित पत्थर के पैगोडा हैं, दबोताप, टैबोटैप या कई खजाने का शिवालय, और सुक्गाताप, सोक्काताओ या शिवालय जो कोई छाया नहीं डालता है, जो दोनों पारंपरिक रूप से 751 सी की तारीख है। पत्थर के पैगोडा बौद्ध वास्तुकला में korea का अनूठा योगदान है और वे आमतौर पर मुख्य मंदिर हॉल के सामने एक आंगन में एक जोड़ी के रूप में खड़े होते थे, जैसा कि Bulguksa में इन दोनों के साथ हुआ था जो डेओंगजोन हॉल के सामने खड़े थे। विज्ञापन हटाएं। सार्वजनिक सूचना। दबोताप पगोडा, ग्योंगजू। रिनक्स सीसी बायसे।
दबोताप शिवालय, जो डाबो बुद्ध का प्रतिनिधित्व करता है, दोनों में से अधिक जटिल है और पूर्व की ओर स्थित है। इसमें एक चौकोर आधार है जिसमें एक स्तंभित मंडप है जो चारों तरफ से सीढ़ियों की एक छोटी उड़ान द्वारा पहुंचा जा सकता है। मंडप में एक बार बुद्ध की एक छवि रखी गई हो सकती है और पश्चिमी सीढ़ियों के शीर्ष पर एक पत्थर का शेर है, एक डिजाइन जो मूल रूप से अन्य तीन सीढ़ियों पर दोहराया जा सकता है। ऊपर बांस के डंठल के रूप में स्तंभों के साथ कई अष्टकोणीय स्तर हैं और फिर शीर्ष पर गोलाकार फूल के आकार की परतें हैं। पश्चिम की ओर और शाक्यमुनि बुद्ध का प्रतिनिधित्व करने वाला सोकगटाप एक सरल मामला है और इसमें एक बड़ा चौकोर आधार है और फिर तीन प्रमुख वर्ग स्तर एक पतली शिखर से ऊपर हैं। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में सोकगताप शिवालय के आसपास खुदाई में एक शरीरा अवशेष कास्केट को प्रकाश में लाया गया जिसमें दुनिया का सबसे पुराना वुडब्लॉक मुद्रित दस्तावेज धरणी सूत्र की एक प्रति थी। बाद का इतिहास और बहाली। मंदिर परिसर की कई लकड़ी की इमारतें दुर्भाग्य से जापानी आक्रमणों के दौरान नष्ट हो गईं, जिन्हें Imjin युद्धों एक हज़ार पाँच सौ बानवे से आठ सीई के रूप में जाना जाता है। सदियों से बहाली की गई थी, अक्सर प्राचीन विवरणों के आधार पर, लेकिन परिसर मूल की तुलना में बहुत छोटा है। दो शिवालय और दो पुल सभी korea के राष्ट्रीय खजाने की आधिकारिक सूची में शामिल हैं। सोकगाताप पगोडा, ग्योंगजू। एमी एलिस की सीसी बाय एस ए। सोकगुरम ग्रोटो। पास के bulguksa तोहमसन पर्वत के ऊपरी दक्षिण पूर्वी ढलानों में स्थित सोकगुरम ग्रोटो सोककुरम है। इस बौद्ध गुफा मंदिर का निर्माण सात सौ इक्यावन और सात सौ चौहत्तर सी के बीच एक कृत्रिम कुटी के रूप में किया गया था, फिर से Kim Daeseong द्वारा। गोलाकार आंतरिक कक्ष में एक गुंबददार छत और शाक्यमुनि बुद्ध की एक सफेद ग्रेनाइट प्रतिमा है जो तीन दशमलव चार पाँच मीटर ऊंची है। कुटी की दीवारों को नीचे में स्थापित इकतालीस आकृति की मूर्तियों से सजाया गया है। सोकगुरम korea के राष्ट्रीय खजाने की आधिकारिक राज्य सूची में स्थान संख्या चौबीस पर है। विज्ञापन हटाएं। सार्वजनिक सूचना। यह सामग्री ब्रिटिश korea.